नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। क्या बाबर ने अयोध्या में खाली प्लाट पे बाबरी मस्जिद बनाई थी? वैसे तो बाबर वहाँ गया ही नहीं था, लेकिन उनके राज में खाली प्लाट पे बाबरी मस्जिद बनी थी। ये सवाल उठा आज supreme court में। दरअसल अदालतों में होता क्या है कि सब कुछ साक्ष्य यानी कि एविडेंस पे चलता है और दलीलें ऐसी ऐसी दी जाती है कि कई बार सिर के ऊपर से निकल जाता है। वहाँ पे झूठ को सच और सच को झूठ साबित करने की कोशिश होती है, किससे? एविडेंस से, बहस से। तो कुछ ऐसा ही supreme court में नज़ारा हुआ कि जो आ, मुस्लिम पक्ष के वकील है राजीव धवन, उन्होंने अपनी बहस पूरी कर ली। इसके बाद मुस्लिम पक्ष की तरफ से जफर याब जिलानी हैं, उनकी बहस शुरू हुई और बहस बहुत ही दिलचस्प हुई। उसमें सबसे बड़ा सवाल ये था कि चबूतरा है राम का जन्म स्थान या कहीं और जहाँ पे कि गर्भगृह के पास हिंदू पक्ष दावा कर रहा है। तो इसको लेकर के जब बहस की शुरुआत हुई तो जो जस्टिस बोबड़े हैं उन्होंने कहा कि बाबर ने मस्जिद तोड़ करके बनाई या पहले कभी मंदिर था उस जगह पे आ, या खाली जगह थी। तो इस सवाल पे जिलानी बोले कि बाबर ने खाली प्लाट पे मस्जिद बनाई थी। अब देखिए कितना 180 डिग्री पे विरोधाभास है। जो लड़ाई है पूरी मुकदमेबाजी है वो इसी बात की है कि वहाँ पे पहले मंदिर था और मंदिर तोड़ करके मस्जिद बनाई गई, और इनका कहना यह है कि नहीं नहीं वहाँ तो खाली प्लॉट था और जो है खाली प्लाट पे ये मस्जिद बनी थी। इसके बाद से ये ये भी गवाह के हवाले से ये भी बताया जिलानी ने, जो वकील है, कवितावली और अन्य ग्रंथों का उन्होंने हवाला दिया कि राम जन्म अयोध्या या अवधपुरी या साकेत का जिक्र है पर विशिष्ट जन्म स्थान का नहीं। बाकायदे उन्होंने तुलसीदास के रामचरितमानस का हवाला दिया कि किस तरह से सत्तर साल बाद उसकी रचना हुई, यानी कि जब ये मस्जिद बनी उसके बाद सत्तर साल बाद उसकी रचना हुई और उसमें कहीं पर भी इस बात का जिक्र नहीं है राम जन्म स्थान एग्जैक्ट है कहाँ पे। तो इसी को वो साबित करने की कोशिश कर रहे थे कि वशिष्ठ कुंड, लोमस कुंड और विघ्नेश्वर गणेश और पिंडारक से विवादित स्थल की दूरी और दिशा के बारे में कुछ नहीं बताया गया है। वाल्मीकि रामायण में भी कोई विशेष स्थान नहीं बताया गया है। तो ये वो ये साबित करने की कोशिश करते रहे आ, पूरी बहस के दौरान। अभी आगे भी बहस चलती रहेगी कि राम का जन्म का, का कोई विशेष स्थान मार्क हो ऐसा नहीं है। तो फिर बात ये आई कि अठारह सौ छियासी के फैसले में पूजा का अधिकार मिलने के बाद हिंदुओं ने जो है वहाँ पे चबूतरे पर ही मंदिर बनाना चाहते थे और तब की जिला कोर्ट ने भी इसकी इजाज़त नहीं दी थी। तो गवाह सत्यनारायण त्रिपाठी के हवाले से ये बात जिलानी बोले कि मानस में भी सिर्फ अयोध्या का जिक्र है, राम स्थान का नहीं। तो कुल मिला जुला करके लब्बो लुआब आज की बहस का यह बोबड़े से भी चंद्रचूड़ भी बीच में आए और भी जजों ने इस पर कमेंट किया।
जिलानी ने ये साबित करने की कोशिश की ग्रंथों के हवाले से, ये भी कहा कि दोनों पक्ष जो अपनी बातें कह रहा है अलग अलग किताबों के हवाले से, महाकाव्यों के हवाले से कह रहा है, लेकिन उनका जो पक्ष है वो एकदम क्लियर है कि वहाँ पे कोई मंदिर नहीं था और खाली प्लाट पे बाबरी मस्जिद बनी थी। आपको आश्चर्य हो रहा है, होता रहे, क्योंकि आ, कुछ लोगों की इधर आस्था है, कुछ लोगों की उधर आस्था है, वो अलग बात है, लेकिन खाली प्लाट पे बना था या मंदिर तोड़ के बना था, यही तो कोर्ट को डिसाइड करना है, supreme court को डिसाइड करना है। देखते हैं और अभी आगे बहस में कितने दिलचस्प तथ्य आते हैं और supreme court क्या डिसीजन देता है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।